नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। सफाई कर्मियों की बीते दिनों से चल रही हड़ताल 11 दिनों के बाद समाप्त हुई है, जिसके बाद bihar सरकार के नगर विकास विभाग का एक बड़ा आदेश जारी हुआ है और इस आदेश ने पूरे विभाग में हड़कंप मचा दी है। आपको बताएं कि कुल छत्तीस हजार निगम कर्मियों का ट्रांसफर होने जा रहा है, जो कि एक चर्चा का विषय बना हुआ है। और इतना ही नहीं, नगर विकास विभाग ने इसको लेकर सूची भी जारी कर दी है। और बात करें सिर्फ patna नगर निगम की, तो patna नगर निगम के सात हजार निगम कर्मी इस ट्रांसफर से प्रभावित होने वाले हैं। क्या कुछ जारी किया गया है सूची में, क्या निर्देश जारी किया है किया गया है bihar सरकार के नगर विकास विभाग के तरफ से? आखिरकार अचानक से छत्तीस हजार कर्मियों के ट्रांसफर की बात क्यों उठी? और आपको बताएं कि सत्तर सालों में ऐसा पहली बार होने जा रहा है, तो क्या कुछ हुआ है, विभाग का क्या कुछ कहना है, आइए जानते हैं। दरअसल नगर निकायों में पिछले दिनों सफाई कर्मियों की ग्यारह दिनों तक चली हड़ताल के समाप्त होने के बाद अब नगर विकास विभाग का ट्रांसफर आदेश चर्चा का विषय बन गया है। विभाग ने राज्य भर के नगर निकायों में कार्यरत नियमित एवं दैनिक कर्मियों के स्थानांतरण की सूची निकाल दी है। इस ट्रांसफर ऑर्डर के लागू होते ही patna नगर निगम समेत पूरे राज्य के निकायों में कार्यरत कर्मियों में हड़कंप मच गया है। बता दें कि patna नगर निगम में करीब सात हजार और राज्य भर में छत्तीस हजार से भी अधिक कर्मचारी इस ट्रांसफर ऑर्डर के दायरे में आ गए हैं। यहाँ महत्वपूर्ण और गौर करने वाली बात यह है कि नगर विकास विभाग ने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आचार आदर्श संहिता के हवाले से इस ट्रांसफर निर्देश को जारी किया है। विभाग का ये निर्देश राज्य भर के नगर निकायों में भेजने के बाद खासकर सफाई कर्मियों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। कर्मचारी संघ के नेता इस बदले की कार्रवाई और हाईकोर्ट के आदेश का उल्लंघन बता रहे हैं। विभाग द्वारा स्थानांतरण आदेश जारी करने वाले परियोजना पदाधिकारी सह उप निदेशक बुद्ध प्रकाश से जब इस बाबत पूछा गया तो उन्होंने इस आदेश को सही बताया, लेकिन इस विषय पर बाद में बात करने कहकर उन्होंने फोन काट दिया। चुनाव में निष्पक्षता के लिए ट्रांसफर किया गया है, ऐसा विभाग का कहना है। पत्र में कहा गया है कि चूंकि nagar nikay का चुनाव सभी वार्डों के स्तर पर भी कराया जाना है, ऐसे में स्वच्छता एवं निष्पक्षता के दृष्टिकोण से यह आवश्यक प्रतीक होता है कि नियमित एवं दैनिक कर्मी तीन वर्षों या उससे अधिक समय से एक वार्ड में पदस्थापित है, उनका ट्रांसफर अविलंब किसी अन्य वार्ड में करने की बात कही गई है। विभाग के परियोजना पदाधिकारी सह उपनिदेशक बुद्ध प्रकाश ने इस संबंध में प्रदेश के सभी को इसे अविलंब लागू कराने को कहा है। ट्रांसफर ऑर्डर निकलने के बाद राज्य भर के दैनिक सफाई कर्मियों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। bihar लोकल बॉडीज कर्मचारी संयुक्त संघर्ष मोर्चा एवं bihar राज्य स्थानीय निकाय कर्मचारी महासंघ की संयुक्त बैठक में इस आदेश का विरोध किया गया है। मोर्चा के अध्यक्ष चंद्र प्रकाश सिंह ने बताया है कि हड़ताल के चलते बदले की भावना से नगर विकास विभाग कर्मचारियों को प्रताड़ित कर रहा है। बताया जाता है कि इस बार हड़ताल पर जाने की पूरी जवाबदेही नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव की होगी।
बहरहाल patna सहित पूरे bihar में नगर निकायों के चुनाव के दौरान कभी भी सफाई कर्मियों व दैनिक कर्मचारियों का ट्रांसफर नहीं किया गया है। उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक करीब 70 साल के इतिहास में सफाई कर्मियों को चुनाव के दौरान स्थानांतरण नहीं किया गया है। नगर निकायों की स्वायत्तता के लिए पिछले कई वर्षों से हाई कोर्ट में लड़ाई लड़ने वाले डॉक्टर आशीष कुमार सिंह ने बताया है कि नगर विकास विभाग पूरी तरह से मनमानी कर रहा है। किसी वार्ड में काम करने वाले सफाई कर्मियों से चुनाव कैसे प्रभावित हो सकता है? जो पिछले 70 सालों में bihar के इतिहास में नहीं हुआ वो अब होने जा रहा है। उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक nagar nikay के कर्मियों का ट्रांसफर नहीं किया गया चुनाव के समय, लेकिन ये पहली बार होने जा रहा है। नगर विकास विभाग ने इस बाबत आदेश और सूचना जारी कर दी है। सभी नगर निकायों को आदेश भेज दिया गया है और कहा गया है कि चुनाव में निष्पक्षता लाने के लिए और चुनाव ठीक तरीके से संपन्न कराने के लिए बड़ा कदम उठाया जा रहा है। छत्तीस हजार कर्मी bihar में इससे प्रभावित होने जा रहे हैं। खासकर अगर सूबे की राजधानी patna की बात की जाए तो राजधानी patna में सात हजार निगम कर्मी इस ट्रांसफर से प्रभावित होंगे, जिसके कारण कर्मियों में खासा आक्रोश देखने को मिल रहा है। और साफ-साफ कह दिया गया है कि अगर इस बार nagar nikay के कर्मी हड़ताल पर जाते हैं तो उसकी पूरी जवाबदेही, इसकी पूरी जिम्मेदारी bihar सरकार के नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव की होगी। तो देखना यह होगा कि सरकार का इस पर अगला एक्शन क्या कुछ होता है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रहे News4Nation में। नमस्कार।